देश में कहीं बाढ़ तो कहीं सूखे की स्थिति बनी हुई है। ऐसे में किसान दोनों परिस्थिति में नुकसान झेल रहे हैं। इस समय धान की फसल की रोपाई अपने आखिरी स्टेज में होती है, लेकिन कम बारिश के चलते अभी फसल तैयार होने में और समय लग रहा है। भारत में कहाँ कितनी बारिश हुई है, मौसम विभाग की डेट के डेटा इस बारे में क्या कहते हैं, आइए समझने की कोशिश करते हैं। दरअसल भारतीय मौसम विभाग के डेटा के मुताबिक देश में 1 जून से 20 अगस्त तक छह सौ चौहत्तर दशमलव नौ मिलीमीटर बारिश हुई है। यह 1961 से लेकर 2010 के बीच लगाए गए आधिकारिक अनुमान से साढ़े दस फीसदी अधिक है। वहीं अगर हम बात गंगा के तटीय राज्यों की करें तो चार राज्य सबसे ज़्यादा सूखे की चपेट में हैं, जिसमें बिहार, यूपी, पश्चिम बंगाल और झारखंड शामिल हैं। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहां वर्ष 1961 के बाद से इस साल 1 जून से अगस्त 20 के बीच तक की सबसे कम बारिश दर्ज की गई है। आईएमडी के आंकड़ों के मुताबिक देश के 38 फीसदी हिस्सों में कम बारिश हुई है। गंगा के चार मैदानी राज्यों के 723 ग्रिड में से छह ग्रिड में बानवे फीसद से कम बारिश हुई है। यह साल 1961 के बाद से सबसे खराब स्थिति है। पिछले दो वर्ष के आंकड़ों पर नजर डालें तो पता चलता है कि इस समय धान की पिचानवे फीसदी और अरहर की सौ फीसदी बुआई पूरी हो चुकी है, जबकि मौजूदा स्थिति में यह अठहत्तर फीसद और बानवे फीसद ही हो सकी है। यानी धान की बुआई अठहत्तर फीसद और जबकि अरहर की बुआई बानवे फीसद हो पाई है। झारखंड के सरायकेला, खरसावां, पश्चिम एवं पूर्वी सिंहभूम जिलों समेत अनेक इलाकों में अगले 48 घंटों के लिए भारी वर्षा का अनुमान व्यक्त करते हुए मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के इन जिलों समेत अनेक अन्य इलाकों में इस दौरान 70 से 200 मिलीमीटर तक वर्षा होने की संभावना है। Bureau report, market times TV.